अब तक आपने तेन डिफेरेंट अलग-अलग एपसोड को देखा और मुझे इस्टेंट्स के बहुत सार रिक्वेस्ट आए कि सर्क्लास 10 के एक्जाम्स है और 28th of March उनका इंग्रिस का पेपर है तो मैं आज आपके लिए एक बहुत ही स्पेसल एपसोड लेकर आए हूँ जिसमें फॉर्स फ्लाइट जो बुक है उसके कम्प्लीट प्रोस सेक्शन को 150 से ज्यादा और मुस्पू हंडिट अब्जेक्टिव को मैंने कवर किया है और आपके रिक्वेस्ट पर मैंने यह किया ह इसलिए मैं उमीद करता हूँ कि आपके भरपूर प्यार मिलेगा इसे लाइक भी करेंगे चैनल को सब्स्राइब करें और जल्द ही आने वाले एपसोड से मना है पोईट्र सेक्शन ग्रामर सेक्शन और आपसे रिलेटेड क्लास 8 से लेकर के क्लास 12 तक के बहुत सारे स्ट को मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं तो बिना कोई देर किये जस्ट हम लोग सुरू करते हैं बस यह सिर्फ मैं बता रहा था कि अभी इस में यह अगर वीडियो लंबी बनेगी तो मैं तीन से चार पार्ट में इसे डिवाइड करके डाल दूंगा आप दोनों देख सकत हैं तो चलिए let's get started there are 11 chapters जैसा कि आपको पता है लेटर तो गौर्ट से लेकर करके निलसन मंडेला लॉंग वाप फ्रीडम टूस्टोरी बाफ लाइंग सो होते हुए जो आपका लास्ट जो 11 चैप्र प्रपोजल तो हम लोग चैप्टर को सुरू करते हैं फिर से मैं सिर्फ right answer दे रहां थ्री wrong answers मैं वहां से पहले ही eliminate कर चुका हूँ या तो मैं one-liner answers की तरह या short questions को तरह या objective questions की तरह मैंने सारी चिज़ को cover किया है या fill in the blanks और हाँ synonyms, antonyms जो आपको questions में पुछा जाता है तो चलिए, the first chapter is A letter to God ठीक है, बड़ी interesting story है जो आप पढ़ चुके है Who has written this story यह question तीन-चार तरीके से पुछा जाता, आपको पता है, बहुत common most question है कि किस ने इस story को लिखाया है या who wrote this story who authored this story, a named author अलग-अलग तरीके से पुछा जाएगा आँसर है, जी एल फुएंटिस Why did Lencho need money? Lencho को पैसे की जरुवत क्यों थी? To save his family from hunger उन्हें इसलिए जरुवत थी ताकि अपने परिवार को भुखा रने से बचा सके ताकि भुखे रने की नौवत नहीं आए What did Lencho hope for? Hope यानि आशा या उमीद लेंचो को किस चीज़ की उमीद थी, क्या चीज़ का आशागा उन्हें A shower of rain और at least sun drizzling यानि उन्हें उमीद थी कि अच्छा खासा बारिस हो और नहीं तू कम से कम हलकी खुखार भी हो What looked like new coins किस क्या चीज़ लेंचो को New coins की तरह यानि नय सिख्य की तरह मालूम हो रहा था The answer is rain drops और पिर आपको पता चलेगा कि जो big rain drops था वो 10 cent pieces की तरह और जो small rain drops 5 tenths इससे उन्होंने compare किया है How much money did he demand उन्होंने कितने पैसे डिमांड किया थे God को जो उन्हेंने later लिखा था लेंचो ने तो उन्होंने डिमांड किया था 100 pieces Prices क्या है अलग अलग जगा के currency को कहीं के currency को आप dollar कहते है कहीं के currency को रुपिया कहते हैं कहीं के currency को टाका कहते है अलग अलग जगा दिनार कहीं दिरम इसी तरीके से पैसे भी currency का नाम है The postmaster collected 70 pieces with great effort अब आपको पता है कि उन्होंने अपने लेटर में God से तो 100 pieces मांगा लेकिन postmaster अपने सारे employees और साथियों के साथ कुल मिला करके 70 pieces को collect कर पाए How was Lencho satisfied? Lencho कब satisfied हुआ था? Seeing the field of ripe corn with flowers वो satisfied है नहीं संतुस्ट उन्होंने देखा कि जब फिल्ड में खूल लगया है और पूरी तरीके से फसल तयार है तब वो देख करके वो बहुत संतुस्ट थे बस उन्हें सिर्फ इंतजार थी बारिश की Where was Lencho's house situated? Lencho का घर कहां पर situated था? कहां पर रवस्तित था? On top of the hill वो पहाड़ी के उपर था What destroyed the field? किस चीज़ ने पूरे फिल्ड को तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया? The answer is hell is strong. यानि ओला उरिस्टी जो पत्थर जो आस्मान से गरता है जिसे हम कहते हैं कि बर्थ की बर्थ के गरना खुब बर्बारी हुई What did you think of the post office employees? वो post office employees के बारे में क्या सोच रहे थे वो? यानि वो post office employees के बारे में सोच रहे थे कि a bunch of crooks और dishonest people दोनों आप सार वो सकता आपका यानि bunch of crooks का सकते हैं बनमास लोग जो अच्छे लोग नहीं थे और dishonest भी बैमान लोग तो वो उन्हों के बारे में अच्छे राय नहीं लग रहे है रख रहे थे इसलिए कि आपको पता है कि उनको लगता था कि God can never make a mistake so definitely he would have sent 100 pesos लेकिन ये post office employees जो है इन्होंने 30 pesos गायब कर दिया यानि लेकिन लेकिन के लिए आखरी उमीद क्या बच गई थी obviously here from God उनके आखरी उमीद तो अब इस वर्ष से मदब थी next how did the field look after hellstorm जब पूरी बर्ब बारे है इसके बाद field कैसा हो गया था the field looked as if it was covered in salt ऐसा लग रहा था यानि पूरी मैदान में salt यानि नमक चारो तरफ से बिखेर दिया गया यानि पूरी तरीके से सपेध हो गए थी धाती है न बर्ब की चादर लगता बिच गए थी नमक के length to compare the large rain drops to new coins of 10 cents and small ones to 5 cents pieces यह मैं बदा चुका हूँ कि यह rain drops तो compare करता है पैसे से लेकिन जो बड़ी बड़ी बूंदे 10 cents और small जो ड्रॉप से 5 cents पीसे उनको लग रहे थे लेंचो का फिर्ट डामेज विट प्लेग ऑफ लोकस्त यह बहुत बहुत इंपॉर्ट है कि लेंचो ने जो यह पूरे के पूरे डामेज हुआ पूरा फिल तबाह हो गया उसको किस चीसे compare किया मानों की पूरे प्लेग आ गया हो किस चीसे लोकस्त का लोकस्त क्या है जो सैको हजारों की तादाब में उड़कर आते हैं जो किड़े और वो पूरे का पूरे लग जाती है और खेतों को तबाह कर देते हैं उड़ने वाले वह एक समझना जरूरी है मैंने लिखा contented और साटिस्वाइड देखी कि contented कहीं मिनिंग होता है साटिस्वाइड ऐसे वर्स को हम कहते हैं synonymous words या synonyms आप देखिए synonyms क्या है चुंकि मैं फिर बता रहा हूं कि देखिए जो बुक है आपके विहार बोर्ट जाकरन बोर्ट इसके अ बात को express करने में फालम होता है तो कभी-कभी confused करते हैं कि surnames क्या हूँ अन्टोनेम्स क्या हूँ तो surnames are the words with the same meaning लगबग लगब एक ही जो मीनिंग देने वाला है जिस amicable के लिए friendly word है जैसे आपने पढ़ा होगा the postmaster was fat and amicable man postmaster कैसा था वो मोटा ताज़ा और फुसमजाज आदमी था, amicable, friendly in nature तो इसी के लिए word आया friendly that means amicable इस तरह के words को कहते हैं synonyms और antonyms कहते है words with nt और opposite में आप ऐसे यानर किये यारी s for synonym, s for same, a for antonym और a for nt और opposite क्या तरखिएगा कि जो antonyms मतलब opposite word पूछा जा रहा जैसे satisfied का dissatisfied, day का night, morning का evening इस तरह एक opposite word को कहते है antonyms है न विपित आर्थक सब या विरोम सब और synonyms को कहते है समान आर्थक सब्द या क्या कहा जाता है समान आर्थक सब्द कहा जाता है जिससे या फिर एक और वर्ड उसके लिए आता प्रेशन से श्रीनमस मतलब समान आर्थक या प्रयायवाची सब्द या प्रयायवाची सब्द आर्थक और विरोम सब्द आर्थक या विरोम सब्द आर्थक जैसे है कि he was angry saying the money 70 पैसे अर्लियर he was not surprised saying it या saying the money because he had unwavering or form faith in God यहां भी एक वर्ड आये unwavering or form यानि अडिक विश्वास इसवर पर आईसा विश्वास जो तूटने वाला नहीं है तो पहले तो 70 पैसे को तो देख की गुस्सा हो जाता है हलाकि पहले वो जरा भी surprise नहीं था जब उसे envelop दिया जाता है he was quite sure कि God तो definitely बनी भेजेंगे सो जड़ा भी surprise नहीं था अब आते हैं नेक्स चैप्टर नेलसन मंडेला लॉंग वॉप टु फ्रीडम देखें लॉंग वॉप टु फ्रीडम यह आपको मालूँ होना चाहिए इस इन आटो बाइग्राफ है रिटेन बाई नेलसन मंडेला यह जो प्रीडम के स्ट्रेगल में बहुत बड़ा उनका कंट्रिबिशन है और यह वास फ्रेसिडेंट और यह उस ब्लाक प्रेसिडेंट आप साथ अफरिका तो और दुसरी बात कि ही बिलॉंग टुद अफ्रिकर नेशनल कॉंग्रेस जैसे आपको पता है कि हमारे फ्रीडम मुव्मेंट को पढ़िएगा स्वातना अंदोलन को लगभग हर बड़े जो अंदोलन करता थे उस वक्त इंडिया नेशनल कॉंग्रेस को बिलॉंग करते थे या उस पार्टे से आपने आपको अफ्लियेट करते थे तो आज बहुत सारी पार्टिया है इसी तरीके से वह नाम याद रखिएगा अफ्रिकन नेशनल कॉंग्रेस मैंने याद रखने के लिए एक अभ्यार किया ताकि आपके रिमार में भी याद हो जाए वह ने कहा कि करेज एक्चुली क्या है करेज यह नहीं कि किसी को डर नहीं लगे बलकि यह जो आदमी अपने डर पे जीत पा ले यानि अपने डर पो अपने काबो में कर ले वही असल करेज है तो यह जो कह रहा थी कहां पर लिया गया था और कंट्री का जो ग्रेटेस्ट वेल्थ है वो क्या है उनके मताबिक यह वहां के लोग है यानि असल जो संपत्ति किसी देश की वहां के लोग है यह विश्वास था उनको अपने लोगों पर वह आदमी जो किसी दूसरे आदमी के स्वातंतरता को चीटता है वह क्या है यानि वह नफरत का खुदी प्रिजनर है जो बंदी है यानि देश को किस चीज से अजाद करने की जरूरत थी वह पावर्टी अप जानते हैं गरीबी हंगर यानि भूख करते हैं किसी तरह का भेद भाव खासकर काले गुरह का भेद भाव इस तरह का और जेंडर डिस्क्मिनेशन लिंग बेद आप जान रहे हैं और डिप्रिव सब्सक्राइब कर दिया जाना यह वो चीजें थी जिससे किसी देश को आजाद करने की जरूरत थी यानि हम जब बात करें साथ अफरिका की कि इस अंसर आएगा आपको कुश्चिन आएगा तो आप लिखिएगा ठीक है ना पावर्टी हंकर एपाथेड जेंडर डिस्क्रि उनको जो अब मौझूद नहीं है जिन्होंने आजादी के लगाई में अपने जान कमा दी है ना एकॉर्डिंग टू नेल्सन बंडेला के मताबिक हर एक आदमी के कंदे पर कहिए दो प्रकार की जिमेवारी है प्रकार के जिमेवारी है जिसकी वह बात करते हैं यह शॉट अंसर लॉंग अंसर सभी जगह ही आता है चलिए अब हम बात करते हैं टू स्टोरी जबाव फ्लाइग और इससे पहले कि मैं आगे बढ़ हूं आपसे मेरे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाइक किजिए सब्सक्राइब किजिए और कॉमेंट किजिए आप आगे किस तरह की चीज़ देखना चाहते हैं क्या कमी महस आपको पता है कि सीगल क्यों डर रहा था उनने से वह क्यों से डर लग रहा था कि तॉट इसे लगा कि उसका विंग्स जो है डायना सपोर्ट में करेगा वह तो गिर जाएगा वह नीचे घाटी में और दिन पहले ही कौन लोग उडान भर चुके थे इस तू ब्रदर्स एंड और इससिस्टर उसके दो भाई और उसकी बहन दो दिन पहले उडान भर चुके थे और इसलिए उसके माता पितानी उन्हें अकेले छोड़ दिया कि अब तुम तुमे खाना पिना नहीं मिलेगा भुखे रहना होगा अब तुम उडान भरने के कोशिस करो for how long nobody had come near the young seagal कितने लंबे समय से कोई उसके पास young seagal के पास नहीं आया था for the last 24 hours पिछले 24 गंटे से कोई उसके तरीव कोई उसके नजदिक नहीं आया था the first lesson the seagal's parents taught was to skim the waves or the art of flying ठीक है तो यह जो फाहला lesson है जो सीगल के parents नहीं उसे दिया था वो कैसे waves को skim करना है यानि तैरने को ले करके और उडने को ले करके अपने डैनों को किस तरीके से यानि डैनों को चलाना है या उनके parents से सिखाया था इसी में आगे बढ़ते हैं the young seagal dived at the fish because he could not tolerate hunger anymore वो जो यंग सीगल था वो इसलिए डाइब कर लिया क्योंकि उससे भूख अब जानते हैं कि अब उसे लग रहा था कि भूख बरदास्त नहीं होगा आखिर कर देता है he cried begging his her mother to bring some food यानि हर के जगा हो कि वो इसलिए चिला रहा था चीख रहा था ताकि अपने मदर से वोड मांग रहा था खाने के लिए अपने लिए कुछ मांग रहा था after saying the mother coming towards him the seagal was happy और जब वो देखता है word seagal कि उसकी माँ उसकी तरफ आ रही है तो he became very happy है बहुत खुश हो जाता है what is green flooring green flooring किसे कहा गया chapter में it is the vast green sea bank वो दूर दूर तक जो पानी की मतलब जो गहरे नीचा समंदर था दूर दूर तक उसका किनारा था उसको कहा गया green sea bank why couldn't he rise from the green sea वो अपने green sea में जब उतर गया था तो वहां से उपर क्यों नहीं उठ पा रहा था इस डर भी लग रहा था इसलिए वह पूरी तरीके से वह टायर्ड है वें डिड़ ही गेट रड़ अपने डर्स को जीद पाता है उससे दूर हो पाता है जब उसका प्रेट जो हैगा फानी के सता को टाच करता है तब फाइनली वह जीद पाता है है ना चलिए अब हम लोग टॉसिंग और त्विस्टिंग इन देयर वह एरोप्लेण क्यों आसमान में गोते खा रहा था इसको ले ले लहा था था इसलिए वह प्लेण आसमान में इसको ले खा रहा था वह उस वक्त कितने बज़ रहा थे जब नारेटर अपने वाच को देखते हैं उस वक्त बज़ रहा था डेढ़ बज़े यानि टिक 1.30 एम आपको पता है कि 12 बज़े रात के बाद से एम कहलाता है और फिर 12 बज़े दिन के बाद से फिर वह पी एम कहलाता है वोट वोस डेड और कोई जवाब नहीं मेल रहा है इन देखने कि चाप्टर के शुरुवात में मौसम बहुत अच्छा था फर्स फाइग्राफ में आपने पढ़ा होगा ना ब्लाक एरोप्लेन में कैसे आपको पता चला कि मौसम साफ सुत्रा था तो उसमें कुछ वर्स या फ्रेज्ज यूस किये हैं जैसे राइजिंग मून स्टार स्वाइनिंग और चांद निकला हुआ था सिदारे निकले वे थे तो यानि पता चलता कि आसमान बिल्कुल साफ था कहीं कोई बादल नहीं था कोई आधी दुखान नहीं था क्लाउड लेस तरह था यहां था था युदु के फ़स्ट इस रहे तो पाइलिट ओंगेगा यह ब करना चाहा रहे था यानि दुसरा प्लें आसमान में दिख रहा था वह क्या कहता है यानि आपालों मीं फॉलों मीं वह कहते मेरी किसे आऊ-ऊ-पीश्याओ अब दे कंट्रोल टावर और कंट्रोल टावर से उस आरत ने क्या कहा क्या किया किया थे वहां तो कोई दूसरे नहीं था यह बात उसके लिए बड़ी सब्राइजिंग और श्रॉकिंग थी क्योंकि उस पूरे आंधी और तुफान से निकालते हुए जो दू प्लेन लेकर अब सबसे पहला पुछा जाएगा who has authored or written the diary कौन लिखता है डाइरी ओविएसली दचैप्रा का नाम ही है from the diary of Annie Frank के लिखी भी डाइरी है लिखने को मिला था यारी वो किस सब्चेक उनको लिखना पड़ा तौस सब्जेक था था तॉस इस टीजर ने दिया था वह था चैटर वॉक्स इस तैटल था चैटर वक्स तो इस टाइटल पर उन्होंने सोचा कि मैं ऐसा लिखोँगी ऐसा लिखोँगी, मैं इस बात को साबित कर दोंगी कि हमारे लिए बात करना जरूरी है, है ना, और क्यों बात करती हूं इतना ज़ादा, किसके पास ज्यादा पेसंस है लोगों से भी ज्यादा पेपर, है ना, पेपर हाज मोर पेसंस देन पेपर, रिमेंबर गाट ओके, वाई वस अनी डिप्रेस्ट, दिस्पाइट हैं थर्डी पीपल अराउंड हर क्यों डिप्रेस्ट और अकेरा महसूस करती थी, अनी हलाकि उसके आस पास 300 लोग थे विकोंशी हैड नो रियल फ्रेंग तो गनफाइड इन, इसलिए कि उसके पस कोई सच्चा दोस्त नहीं था, जिससे कि वो बात कर सके, जिससे दिल की बात कर सके इसलिए उन्हों डायरी लिखना शुरू किया, who was and is long associated friend, आनी कि एक लंबे वक तक कौन दोस्त रही, kitty, her diary, उसके अपने डायरी का नाम उन्होंने रखा था, kitty, है न, वह ही उसकी दोस्त थे, how does she begin her diary, और अपने डायरी को लिखना कैसे सुरू करती है, by giving an introduction, addressing, dearest kitty, अपने introduction लिख दिया, where were Margaret and his sister born, okay, her sister born, कि Margaret और उसके sister कहां पैदा हुई थी, in Frankfurt, in Germany, वो कहां पैदा हुई थी, in Frankfurt में, Germany में, जो कि लिए है, Frankfurt वहां, how does Annie explain her father, और अपने father के बारे में, वो कैसे explain करती है, क्या कहती है, most adorable father, याद है postman के बारे में कहा गया था न, adorable मतलब, याद friendly, amicable, lovely, jolly nature के जो आदमी होता है, उसे कहा था, adorable, where did Annie study until she was six, Annie कहां पढ़ती थी, जब तक कि उनके उनके 6 साल की हो गए थी, Montessori Nursing School, यह सब answers जरूर याद रखिएगा जो बताया जा रहा है, अगर वीडियो में एक बार में आपको याद मेरा है, तो दोबारा वीडियो को देखिए, तीसरी बार देखिए, इससे देखिए, याद रखिए, और no down भी कर सकते हैं, और अपने friends के साथ, अपने classmates के साथ, अपने दूसरे friends के साथ, शेयर कीज़े, अगर, who was the headmistress of the school, और headmistress, कौन थे school की, उनका नाम था, Mrs. Kupras, okay, when was grandma died, और grandma का death का हुआ था, January 1942, आप इससे याद रखिएगा, 1947 में हमारी कंट्रे जाद हुए थी, उससे ठीक 5 साल पहले, ठीक है न, 1942 में, उनके grandma का death हुआ था, okay, why was the birthday not celebrated in a grand way, तो Annie का, Annie का birthday, क्यों नी grand style में किया गया था, Annie Frank को डाइरी इसलिए नी किया गया था, क्योंकि because the grandmother had fallen ill, and had gone through an operation, इसलिए कि उनकी जो दादी मा थी, वो grandmother बीमार हो गए थी, और एक operation उनका हुआ था, इसलिए बहुत स्थीदे साधे तरीके से उनका birthday celebrate किया गया था, कोई धूमदाम से नहीं, इसलिए कि एक्जाम का रिजल्ड जल्दी निकलने वाला था, और आपको तो यादिए कि आप भी अपने क्लास में जब रिजल्ड आने वाला होता है, तो किस तरह का excitement होता है सारे इस्ट्रेंट के बीच में, Who has assigned Annie to write an essay, Annie को किसने ये task दिया था कि एसे लिखने के लिए, तो किसने दिया था बताईए, Mr. Kissing ने, Title of the second essay, चुकिए first essay का title क्या था, a chatterbox, second essay का title था, an incorrigible chatterbox, यानि ऐसा बखबखिया या बखबख करने वाली लड़की जो incorrigible है, जिसको नहीं सुधार आ जा सकता है, incorrigible मतलब something that cannot be corrected, the third and the final essay, फिर जब तीसरी बार लिखने दिया जाता है, तो उसका title क्या था, quack, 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 यह बनता क्या आवाज की तरह यह जो करती रहती थी, quack, quack, इसलिए, Now, Sani offered to help her writing the essay in verse a poem, Sani ने मदद किया था, कि वो उसके essay लिखने में, यानि जो verse या poetry को फॉर्म में, लिखने में, Sani मदद करेंगी, यह question बहुत reward में बार-बार आता है, The Father Swan in Annie is as a symbolized Mr. K. Singh, और जो Father Swan, जो अपने चोच से मार मार के अपने बच्चों को मार देता है, वो symbolized करता है किसे Mr. K. Singh को, तो यह था chapter, और अगर अब तक बने हुए हैं, तो मुझे पूरा यकिन है, आफ वीडियो को रहे लास तक देखेंगे, जरूर देखिए, इसे note down कीजिए, और ताकि इस 40-45 मिनिट्स में आपकी complete book का prose section complete revise हो जाता, आप यह सुचिए कि इस एक वीडियो में, आपकी complete book को revise हो जाता है, ठीक है? तो next chapter हम पढ़ने जा रहे हैं, वो है The 100 Dresses, यानि part 1 and part 2, दोनों एक साथ हम लोग कर रहे हैं, वे दिड़ वांड़ पेट्रॉंस की stay or sit, वांड़ पेट्रॉंस की कहां रहती थी, या कहां बैठती थी actually, कहां रहती थी नहीं, तो वो रहती थी the corner of the class, वो देखदम किनारे में जहां बदमास बच्चे शोरगूल करते रहते थे, वहीं उनको बैठती, इसलिए क्योंकि वो बाकी लोगों से अलग थलग थोड़ा राना पचाती थी, इसलिए एक backbencher की तरह वो पीछे जाती थी, वो अकेली क्यों रहती थी, या दूसरी लड़कियां उससे कैसे ट्रीट करती थी, कैसे उसे व्यवार करती थी, तो answer is, everyone made fun of her, हरकोई उसका मजाग उडाता था और यही वज़ा है कि वो अलग थलग महसूस करती थी अपने आपको, Peggy and Maddy sat in the front seat with children who got good masks, पेगी and Maddy जो है, वो front seat में बैठती थी, दूसरे उन बच्चों के साथ, जो बहुत अच्छा मास लाती थी, जबकि उसके उलट देखिये तो, Wanda पे ट्रॉंस की वो इंदम अलग थलग बैठती थी पीछे, वो यह क्यों कहती है, लाकि वो घरीब बढ़की थी, कि उसके पास 100 ट्रेसे है, तो काउंटर अधर गल्स, ताकि दूसरे लटक्यों का मूँ बंद कराया जा सके, कौन है जो अंदर ही अंदर पसंद नहीं करता था कि Wanda के इस तरह से मजाक उड़ाए जाए, लेकिन वो कुछ कहती नहीं थी, जी हाँ, वो Maddy है, Maddy को यह बुरा लगता था, but she kept quiet, next, who was Miss Mason, Miss Mason कौन थी, their class teacher, उनके class teacher थी जिन्होंने लेटर पढ़ा था उनके फादर का, वही Miss Mason उनके class teacher थी, where was Wanda house situated, अब यह एक important है कि Wanda घर कहा था बहुत दूर जाते जाते तो टॉप अप अहिल, लेकिन नाम याद रखना है, Buggins Heights, अगर आपका नाम दिया रहेगा Buggins Heights तो आप यह answer कीज़ेगा, और अगर नाम नहीं दिया होगा तो लिशेगा on top of a hill, ठीक है ना? Okay, how was Wanda's dress? Wanda का dress किस तरीके से था? तो it was faded blue, clean but not iron properly, वो जो है जिसका रंग थोड़ा धूंदला हो गया था, खलका हो गया था, साफ सुत्रा था, लेकिन iron नहीं किया हो आता था properly, है ना? यही था, चुकि विचारी वो गरीब लगकी थी, Why did she wear some dress daily? Why did she wear same dress daily? वो क्यों एक ही तरह का dress या एक ही dress को रोजपान दे थे? इसलिए कि वो गरीब लड़की थी, उसके पास बहुत सारे dress नहीं थे, गरीबी होना आपने आपको कोई खिनाम चीज़ नहीं है, लेकिन क्या है कि उसके बहुत सारे dress नहीं थे, इसलिए दूस somebody's used और handmade-on clothes, usually given by Peggy's mother. वो इसलिए क्योंकि वो दूसरे को दिये हुए कपड़े को या second hand कपड़े को पहना करती थी, इसलिए खासकर जो Peggy की माँ उसको दिया करती थी, वही कपड़े मैडी मैडी पहना करती थी. Miss Mason announced the winners of the contest, Jack Biggles for boys and Wanda Petronski for girls. अब यहां बहुत important है, किसने announce किया था winners? Miss Mason ने, जो उनके class teacher थी. और winners किनको किनको कहा गिया था है? Jack Biggles को boys के लिए और Wanda को, Wanda Petronski को girls के लिए. Wanda had drawn 100 designs, थी तो आपको पदा है, chapter का नाम ही है, the 100 dresses. So Wanda became the winner in the contest, the Maddy expected Peggy to win the girls medal. Wanda became the winner in the contest, हाला कि Wanda हो जाती है, हाला कि Maddy को लग रहा था, कि Peggy को मिलेगा girls medal. इसलिए girls medal मिलेगा, क्योंकि Peggy पढ़ने में अच्छी थी, drawing में अच्छी थी, Peggy सारी चीज में ठीक थी. तो Maddy expect कर रहे थी, कि Peggy को मिलेगा, हाला कि वो winner खान हुई, Wanda Patrons के. The monitor brought a note for Ms. Mason from the principal's office, a letter from her father. पहले था है कि इसमें काईगा, कौन letter लेकर आया था, note लेकर आया था, तो Ms. Mason के पास तो monitor. और उसके बद क्या लेकर आया गया, कहां से लेकर आया था, principal's office से. और उस note में था कि a letter from her father, यानि Wanda के father का letter था. The advice they gave to the class, I want you all to think about it. क्या था advice? वो यह था, जब teacher कहती है कि मैं चाहती हूँ, तुम सब इस पर गावर करो, या इसको school छोड़ना पड़ा, सब चीज मानगा होगी है, तो teacher अपना जो है, इतना ही कहती है, बहुत उदास हो जाती है, कि I want you all to think about it. How does, sorry, how did Miss Mason react, or behave after reading the letter, वो रिलेटर पढ़ने के पाद कैसा react करती है, तो वो तो उदास हो जाती है, she took off her glasses, वो अपना चस्मा निकालती है, उसमें फूक मारती है, wipe them on her soft white handkerchief, और वो उसको पोच्छती है, अपने सफेद रुमाल से है, What was Peggy's cowardly act, यानि वो डरपोक वाला मने हरकत क्या था, पेगी का, to stand by silently, वो यह था कि हर बात को चुपचाफ से बढ़दार्ट दाना, पेगी knocked firmly on the door, but there was no answer, पेगी जोर से धक्के मारती है, या नौक करती है दर्वाजे पर, लेकिन क्या होता है, there was no answer, यानि जब वो अंड़ा से मिलने के लिए, Maddy और पेगी जाते हैं, तो वोण कोई जवाब नहीं मिलता है, जब Maddy देखती है बहुत ध्यान से ड्रॉइंग को, तो क्या होता है, वो बहुत उदास हो जाती है, और उसकी आखे भार आती है, उसके आख धुंदलापन क्यों हो जाता है, यानि क्यों आखों में आसु भड़ जाता है, तो when Maddy looked at the drawing, जब Maddy drawing की तरफ देखती है, वो खड़ी हो जाती है, और कुछ नहीं कहती है, अरलिर दे मेड़ फन अप Wanda, बट Wanda had been nice to her all the time, इसलिए की पहले वो हमेसा मजाख उड़ाया करती थी, वानडा का, लेकिन वानडा हमेसा उनलों के साथ अच्छा वेवार करती थी, कभी उनलों का पलट करके उनका मजाख नहीं उड़ाती थी, और इसी को वज़े से उसके आठ में आशु भर जाती है, और ड्राइग में क्या नजर आता है, है ना, फाइनल है, आंसर, शी फाउंद आट, फेस इड़ाइड अच्छा यानि जू नहीं नजर आता है, कि यह जो उसमें फेस है और चेहरा है, वो सब किस की तरह है, खुद उसी की तरह नजर आ रहा है, यानि फेगी को यही दिखता है, चलिए, लेट्स मूव ओन तो दे नेक्स चाप्टर, अब हम लोग बात करते हैं, अपने अगले चाप्टर, ग्लिम्सेस फॉम इंडिया, अब यहां आपको पता है कि इसमें तीन चाप्टर आपको पढ़ना है, ग्लिम्सेस फॉम इंडिया, सॉरी, ग्लिम्सेस फॉम इंडिया में आप बेकर फ्रों गोवा, खूर, टी फ्रों आसाम, यह तीन चाप्टर है, ठीक है ना, तो तीनों चाप्टर की बात करते हैं, सबसे पहला, बेकर फ्रों गोवा, दे बेकर से कॉर्डिंग चुद आउथर इस्टिल एक्जिस्टिंग गोवा, जो बेकर से लेखार के मताविक आज भी कुछ बेकर मौजूद है, जो गोवा में, जो इस बिद्नस में मौजूद है, कौन लोग हैं, जो अब बहुत पहले ही गोवा छोड़ चुके हैं, और अब जगायब हो चुके, अब कहीं है नहीं, और वो लोग हैं, जो ब्रेट बहुत पसंद करते थे, आंसर इस पॉर्टुगीज, ये पुर्टगाली लोग जो थे, पॉर्टगीज जो थे, इन्हें ब्रेट बहुत पसंद था, देवेर्स दर्रा, लवर्स ऑफ ब्रेट, और अब वो बहुत करम हो गएं, चले गएं, कुछ बेकर्स तो अभी भी मौजूद हैं, लेकिन पॉर्टगीज अब वहाँ नहीं रहें, है ना, च्योंकि भारत के अजाद होने के कुछ सालों के बाद, धीरे-धीरे, जो भी बाहर के रहने वाले लोग थे, धीरे-धीरे छोड़ गएं, इंडिया, जब वह स्ट्रीट में गली में आते थे बेकर, तो उनके अराइवल का उनके आने का पता कैसे चलता है, यानि जो वह आवाज मास को पी लिये जाते थे, उसी पर फिर वह अपना समान रखते थे बास्केट को और बेचते थे, तो इसी आवाज से उनको आने का पता चलता है, जैसे आज लिए आपको पता है, जब आप आइस्क्रीम वाले आते हैं, या खुछका बेचनी के लिए आते हैं, तो खिस तरीके से वह खास तरह की घंटी या कोई आवाज करते हैं, वो ऐसे ही, वो कब दुसरी बारा आया करते थे, वो दुसरी बारा आते थे जब उनका पूरा खाली हो जाता था, बासकेट खाली हो जाता था, पूरा ब्रेट है वो बिख चुका होता था, वो बच्चे उसे को धक्का मुखी क्यों करते थे, आपको याद आ रहा हुए स्टोरी कि उनको ब्रेट बैंगल्स पहना दिया जाता था, यानि चुडी जो है, बैंगल्स के जो चुडी होता है, या बाला होता है, उस ब्रेट का बना हुआ, और उसे लेने के लिए वो दौड़ पढ़ते थे हैं, ओके, नेक्स्ट, बेकिंग प्रोफिशन वस इंडीज अ प्रॉफिटबल प्रोफिशन दियूरिंग दोस देज, यानि जो यह जो है, बेड, रोटी, या फिर कहिए कि वोड़ा पाओ, डबल पाओ, यह जो नालग लग नाम से आप जानते हैं, यह आज भी, यानि उन दो, उस दो में की बात की जा रही है, यह एक प्रोफिटबल प्रोफिशन, एक अच्छा खासा आमदनी वाला एक बिजनस था, यानि वो जो बेकर्स के उस, यानि लोव ब्रेट है, उससे जो खुस्बो निकलती थे, खास तरह की, उसको बड़ी पसंद करते हैं, आज भी उन्हें वो याद है, जो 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 शादी में गिफ्ट की तरह दिया जाता था, उससे कहा जाता था बोल, जब बेटी की मंगनी होती थी, इंगेजमेंट होती थी, तो क्या बनाया जाता था लेडिज के जरिये, वो रथा सैंविचेज, नेक्स, वो जो बेकर्स थे या जो ब्रेट बेशने वाले लोग थे, वो खास तरह का पहना वाए, वीचे तरह कोशाक पहना करते थे, हिराले तरह की, उससे कबाई कहते थे, यहीं कबाई है, यह सब शॉर्ट आंसर में बहुत जोर आता है, और आप इसे लिख सकते हैं, Where were the monthly accounts of the bakers recorded, monthly account bakers के कहां लिखा जाता था, on a wall in pencil, यानि पेंसिल से एक दिवार पर सारा पूरे महने का हिसाब किताब लिखा जाता था, strange ना, चलिए, ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं, next chapter के तरह, कुर्ग, what is कुर्ग, so it is the home of evergreen rainforest, spices and coffee plantation, तो कुर्ग क्या है, तो यह है, मतलब जो सदा बहार, जो वन होता है, जंगल होता है, जहां हमें सा बारिस भी होती रहती है, और मसाले के पेड़ महां होते हैं, coffee plantation है, यानि, spices and coffee plantation, वो जगह है, जो कुर्ग, another name of कुर्ग is Kodagu, है न, Kodagu, या Kodagu, यह चुंकि एक current name है, I don't know how exactly to pronounce this, so, अभी हम इसे Kodagu कढ़ते हैं, चलि, evergreen rainforest cover 30% of the district, और यह जो evergreen rainforest है, उस district को, यानि कुर्ग, district के 30% area को 30% को cover करता है, rainforest, and where is कुर्ग situated, यह question आता है, कि कुर्ग कहां पर मावजूद था, The answer is, midway between Masur and Mangalore, यानि, Masur और Mangalore के बीच में एक जगह है, Kod, and that is the smallest district of Karnataka, यह Karnataka का सबसे छोटा जिला है, The regional dress of Kurgi people was called Kopya, और उहां का जो पारंपरिक परिधान जो था, उसे कहा जाता था, The Kopya, और The Kurg are the independent people of Greek और Arab descent, यानि उनके जो डिसेंडेंट कौन थे, किनके वन सजी यह है, तो यह तो ग्रीक थे या अरब थे, Kodavus, जो लोग थे, उसे कहते थे, कौपया, और कौपया resembles the Kofya won by Arabs and the Kurds, यानि अरब लोग या Kurds, जो है, कुर्दिस्तान के लोग जो कहना करते थे, उसे कहते थे, कौपया, कौपया और कौफया दोनों नाम एक जैसा मालूम होता है, इसलिए लगता है कि वो Arab descendant थे, है न, चलिए, आगे बढ़ते हैं, What type of animals are found in Kurg, किस तरह के जानवर कुर्ग में पाए जाते थे, So wild animals, है न, जंगली जानवर, चोकि वो तो rainforest था, पूरा जंगली राका था, Which river obtains this water from the hills and forest of Kurg, कौन सी वो जो नदी है, जिसके पानी जो है, hills से और forest से होते हुए वहाँ मिलता था, तो the river Kaveri, the answer is river Kaveri, Kaveri नदी, कुर्गी homes have a traditional hospitality, hospitality means, अतिति सत्कार करना, यानि यह जो इसके रिवायत है, महमान नवाजे की जो तौर तरीका है, या पिर कही अतिति सत्कार का यह जो परंपरा है, यह कुर्गी लोगों के बीच में था, है न, यह बहुत अच्छी परंपरा उनके बीच थी, कुर्ग रेजिमेंट यह सबसे पहला जो इंडियन आर्मी का बहुत डेकुरेटर रेजिमेंट में से एक रेजिमेंट है, सोचिए कितना पुरान है यह, Now, Kodavus are the only people in India permitted to carry firearms without a license, वो कौन लोग है, Kodavus ही है, जिनको की आज भी बिना लाइसेंस के हाथियार रखने की इजाज़त है, उन्हें परमिसम है, है न, What is referred as a peace of heaven, क्या चीज़ है, जिसे कहा जाता है peace of heaven, obviously, cool, है न, चलिये, Next chapter हम बढ़ते हैं, यह third part है, जिसमें कहा गिया tea from Assam, Who has never seen so much of greenery, किसने कभी इतना हरा बरा इलाका अग नहीं देखा था, तो answer is Rajveer, है न, Rajveer अपने दोस्त के साथ, उनके घर आया था, मिलने के लिए, उनके tea garden को देखने के लिए, The green paddy fields gave way to tea bushes, यानि वो जो green tea paddy fields था, वहाँ से होते हुए, वो जो रास्ता कहां पहुंचाता है, tea bushes तक, यानि चाय के बगान तक, जो मने जाड़िया थी, चाय के बगान था, वहाँ तक, Why was Rajveer excited? Rajveer इतना excited क्यों था? Because he had seen and spotted such green garden first time in his life, इसलिए कि उन्होंने इस तरीके से जो इतना हरा भरा garden पहली बार अपने जिंदगे में देखा था, इसलिए वो बहुत excited था, है ना? आंसर यादर रफिएगा, क्यों इतना excited थे? उसलिए, the tea plants look tiny in comparison to tall studded trees, और यह जो tea plants थे, वो बड़े बड़े असदा बाहर उन प्रेडों के मुकाबले में उसके दुलना में यह बड़े छोटे मालूम हो रहा है थे, The second sprouting period lasts from May to July, और यह जो second sprouting period है, वो May से जुलाई के बीच में होता है, जिसमें की बड़ी अच्छे quality के पतिया, यानि चाय हुआ करती है, Who plucked the tea leaves? चाय की पत्वियों को कौन तोड़ रहा था? A group of women, यानि औरतों का एक group था, जुन था, जो यह काम कर रही थी, औरतों का लड़कियों का है, The tea bushes were spread on both sides of the road, और जो यह जो चाय का बगान था, चाय के जाड़िया थी, रोड के दोनों तरफ पहला हुआ था, बाएं भी और दायने तरफ भी, Where was the tea first drunk? चाय पहली बार कब पी गई थी? In China, around 2700 BC, यानि आप याद रखें कि आज से लगबग 5000 साल पहले की बात है, जब सबसे पहली बार चाय में चाय पी गई. Now, who was Pranjal's father? Pranjal के पिदाजी कौन थे? उनका नाम क्या था? Mr. Darua, tea was drunk more as medicine in 6th century Europe than as beverage, यानि जो चाय थी, वो medicine की तरह पी जा रहे थी, यानि आज की तरह सिर्फ चाय हम लोग चाय पीने आदत की तरह पीते हैं, चलो चाय पीना है, वैसे नहीं, बल्कि medicine की तरह पी जाती थी चलिए, अब तक साथ पने के रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, मैं फिर से अपसर request करूंगा कि definitely आप like करें, subscribe करें, और share भी करें वीडियो को, और comment जरूर करें कि आप चाहनते हैं कैसे मैं वीडियो को बनाओ, तो आप आधे से जादे पूरी लगभग 60% ठीक है, the author told his friend of his desire to have an otter as a pet, वो अपने friend से क्या अपने ख्याल का इजहार करते हैं या फिर अपने सोच को बताते हैं कि वो क्या चाहते हैं pet के रूप में रखना, एक otter को चाहते है, रखना, who goes to Basra to get the tamed otter, और Basra को जाता है, Maxwell, यानि वही author है, जो जाते हैं, कि जाने के चाहते हैं, Basra से अपने लिए tamed otter को लाने के लिए, यानि पालतू otter को लाने के लिए, the otters were tamed and trained by the Arabs, यानि otters को कौन, यानि पालतू बनाता था, पालता था, बोस्ता था, उनको train करता था, training देता था, वो Arabs थे हैं, what group of animals does otters belong to, यानि otters किस तरह के, मतलब group को belong करते हैं, scientifically जिस group को belong करते हैं, या biological नाम, जो उनका नाम है, वो कहलाता है, mustilins, mustilins, मिस और मिल्वन's favorite toys were marbles, हैसे हला कि कुछ और भी toys का नाम लिया गया है, बुक में आपके, लेकिन जो उसके most favorite toy था, वो क्या था, marbles, जिससे वो खेला करता था otter, where could the author find an otter easily, और वो otter कहां, असा और को, यह otter कहां, आसानी से मिल सकता था, in the tigris masses, अरब, अरब के tigris masses में, वो आसानी से मिल सकता था, इसलिए otter वहाँ जाते हैं, sorry, author वहाँ जाते हैं, next, the otter looked like a dragon, या फिर दूसरे तरीका से आज सकता ही, तो like a dragon याद रखियेगा, या फिर दूसरे आपके book में जो द जहरा, order का, what did the author not expect, author क्या expect नहीं करते हैं, a cloud of dust when it shook its body, यानि जब अपने सरीर को जब जग जोड़ता है, water, तो पूरा धूल गरदा उससे निकलता है, और यह जो उन्होंने बिल्कुल भी expect नहीं किया था, चुकि वो अरगिस्तानी इलाके में रहने वाला जैनवर था, त पूरे वगरे में, for the first 24 hours, मिजबिल वस नाइधर hostile नो friendly, और जब लाने के बाद, शुरू के 24 घंटे तक ना तो वो बहुत friendly हो रहा था, दोस्ताना और ना ही वो, यानि कोई हमलावर हो रहा था, ना तो कोई, यानि, ना तो वो दूस्मन समझ रहा था, ना दोस्त समझ रह जा रहा था, सब तरफ जा रहा था, लेकिन सबसे जादा वो enjoy किया, वो बात रूंगा, in London, मिजबिल और मैस्विल दोनों क्या खेलते हैं, तो पिंग पॉंग गेम खेलते हैं, ठीक है, the second night, the author came to the narrator's bed, और यह important है, कि वो कब नाइटर के bed में आया था सोनने के लिए अलग तर लग रहा था, second night वो आता है, did the author take interest in the home at first, क्या वो आटर जो interest लेता है, सबसे पहला, no, initially he was apathetic or indifferent, यह इसको पर नहीं पढ़ रहा था, वो बिल्कुल indifferent है to the place and the author, बात में क्या हो था, लेटरों नहीं followed the author, बात में वो जहां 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 वो author जा रहे थे, साथ मे आता है, apathy means absence of interest, जिसमें कोई interest नहीं हुआ, उसके काहता है, apathy, चलिए, हम लोग, we move on to the next chapter, madam writes the bus, और अब आप अर्मुस्ट हम लोग अपने आखरी कगार की तरफ पहुच रहे हैं, है ना, last के तीन chapters बच गए, so madam writes the bus, what was वली's tiny wish or overwhelming desire, वली का चोटा सा wish क्या था, है ना, जिसको कि वो control नहीं अपने desire कर पा रहे हैं, so वली's tiny wish or overwhelming desire was to ride on the bus, even just once, चाहे एक ही बार क्यों ना, उसका wish यही था कि काश के वो एक बार bus में चाड़ जाती, यह बहुत बड़ी बात थी उसके लिए, who would वली stare at, वली किस की तरफ लगातार घूर रही थी, देख रही थी, वली एन 8-year-older, वली जो कि 8 साल की एक लड़की थी, वो stare at people when the bus stop, when the bus stop at the street corner, जब वो वहाँ पर कह सकते हैं कि street corner पर या चाहर आहे पर bus रुखती थी, तो वो लोग भूरती रहती थी, देखती रहती, तो उसके दिल में यह इच्छा थी कि किस दिन मैं बस यूँगी, यानि जो सहर था, गाहों से 6 मील दूर था, और जो फेर यानि उसका किराया था, वो कितना था, 30 पैसे, या आज से मत समझें कि 30 पैसे का कोई वैल्यू नहीं है, 30 पैसे चलता भी नहीं है, मौजूद भी नहीं है, यह बात उस वक्त की हो रही है, जब महारादेस आजाद भी नहीं हुआ था, या जस्ट इमेडियेट उसके बात की बात होगी, तो उस वक्त इस पैसे का वैल्यू था, और वोली के लिए बहुत बड़ा खुसक्रिसमती की बात क्या थी, 30 पैसे, even 30 पैसे रखना उसके लिए बड़ी बात थी, और ड्राइवर की तरफ जा रहा था, तो वो किस तरीके से चला रहा था गाड़ी, लाइक पुलेट, गोली की तरह एक दम, हाँ, ना, वो ताइप उस था, वो किस तरह का आदमी था, वो बहुत खुसमिजाज आदमी था, यह वो जॉली शॉट आया है, पहले साइब, वो कॉल्स वली मैडम, वली को मैडम कहके कौन पुकारता है, बस में कितने लोग थे, सिर्फ छे पैसेंजर, छे यात्री थे, हर टोटल सेव मनी वस 60 पैसे, यह भी याद रखी है, कि वली के पास जो टोटल पैसा, जो बचत था, उसका 60 पैसे था, वो जरा भी बोर नहीं हो रही थी, और पूरे रास्ते भर वो, सेम एक चीज दूसी चीज तिसी चीज देख रही थी, और क्या चीज है जिसको बहुत लवबल बीटिफिल क्रीचर वो कहती है, और जब वो अच्छानक उसका मन दुखी हो जाता है, और वो बहुत उसको बुरा लगने लगता है, किस चीज ने यह कर्शन आता है कि किस चीज ने वली को बहुत उदास कर दिया, दास हो जाती है, और वो बहुत उसे दुरा लगता है, और उससे लगने सी ने यह जाती है, लगने सब फूरा लगने लिदेने कर दे ना के दाले आव को सिसमत करते हैं, आड़ी Sus sagt बेकूर्स का में बाद और दीौरली ज़ोफु प Mr.Dכills बहुत सारे सवाल करते हैं क्योंकि वह मतलब सी वस बादर बाउट वाली है चलिए नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं और अब लास्ट हम लोग का सकते हैं कि 10th and 11th लास्ट के चाप्टर के तरफ है अब तक आप बने वे हैं मुझे पूरी उमीद है कि आप लास्ट तक वीडियो को देखेंगी और यह भी मैं एक्सपेक्टर था हूं कि आप पूरी वीडि है उनके बारे में स्टोरी है उनका जर्म कब हुआ था 563 BC में में बिफोर प्राइस्ट है आज से 2000 साल से भी ज्यादा हो गया है जी आज़े प्रिंस ही वस नेम्ड सिद्धार्थ कौतम और चुंकि वह एक राजगाराने में पैदा हुए थे तो वह एक राजकुमार थे औ और उनका नाम रखा गया था सिद्धार्थ कौतम सिद्धार्थ कौतम सिद्धार्थ रिनाउंस्ट इस प्रिंसली लाइप ट्वेंटिफाइव और उन्होंने ये राजती जीवन को त्याग दिया कब जब उनके 25 साल की हुई At 12, he was sent away for schooling in the second Hindu scriptures और 12 साल के थे तो उनको पढ़ने भेजा गया ताकि वो जाए और वो जो हिंदु धनग्रम थे उसे पढ़े हैं सिच्छा दिच्छा ले कर आएं वो पढ़ते हैं चार साल बाद 16 साल के वापस लोटते हैं राजमहल वहीं रहते हैं और जब 25 साल के होते हैं ता फिर वो राजमहल को त्याग भी देते हैं When our son dies, Kisa goes from house to house in order to ask people some sort of medicine to save his life जब actually Kisa के बेटे का मृती हो गए थी तो वो घर-घर जाते हैं लोगों से मदद मांगने के लिए वो जाती हैं और वो क्या चाह रहे थी वो किसी तरह का medicine चाह रहे थी है ना Why was Kisa Gautami sad? यह question बुछा जाता है कि Kisa Gautami क्यों उदास थी? Because only son had died के लोग तब बेटा जो था Kisa का वो वो बिचारा उसकी मृती हो चुके थी इसलिए वो बहुत उदास्ती वो चाह रहे थी लोगों को कि वो ठीक हो जाए Finally Kisa destroyed that death was common to all अब बाद में Kisa को समझ में आ गया कि death का तो सामना हर किसी को मिर्थी को गले लगाना है उससे कोई बचने सकता At 25 he was moved to see the problems of people and he left to seek the solution concerning the sort of people Kisa asked for medicine to bring her son back to life और किसा लोगों से मांगती है दवा ताकि वो ठीक किया जा सके उससे दुबारा जिन्दगी दी जा सके Alright तो हम लोग बात कर रहे थे कि he was to find the reason and cure for the suffering of people कि वो लोगों की जो दुखों का कारण और इसका इलाज ढूडने की कोशिस कर रहे थे जो महापुरुष जो ग्यानी है ना स्रा की लोग जो बात करते हैं वो सर्मन उन्होंने सबसे पहला बनारस में ही अपना सर्मन दिया था और दिड़ गौतम बुद्धा सेट वो कहां बैठा करते थे अंडर फिक ट्री नोने जिसके निचे वो बैठा बैठते थे और उसे बोधी ट्री के नाम से जानते हैं या फिर ट्री ऑफ विजडम के नाम से भी जानते हैं अब यह था हम आपने लास्ट चैप्टर दे प्र प्रपोजर कौन है जो इस प्ले के राइटल चुंकि एक नाटक है ड्रामा है और इसके राइटर है अंटन चेकफ बहुत फेमस राइटर है वो डिट लोमो जो इन एक्साइटमेंट में क्या किया करते थे इन एक्साइटमेंट है इस तर रुट निग वो दॉर्णा इस लिए उनको लगता है कि उनके ग्रेंट पैरंस ने कहा था या उनों वो सोचते थे यह जो ऑक्साइटमेंट जिस जमीन को ले करके जगड़ा चल रहा है वो तो करता है यह उनकी है वो जमीन फिर एक लंबी कहानी है जिसको कि आपने पढ़ा है चुकि यह प्ले है पुरा का पुरा एक नाटक है और इस जगह अभी सिर्फ अब्जेक्टिव क्वेस्टिन को या फिर शॉर्ट क्वेस्टिन को कवर किया जा रहा है मैं कंप्लीट डिटे लोग के शार शेर केजिए और क्या कहता हूं आप कमेंट करके बताईया और आप क्या चाहते हैं तो फाइनल लास्ट टुपर्स वट इस सिंपलिस्टिव और अप्सें मिडोज अरो लो मो यह एक अजीब सी बात थी कि मतलब यह बेकुफी बात थे कि जब वो कहा जाता है क कि लोगो इंडिकेट्स दैट ही हैस कम विदे प्रपोजल टू नत्यालिया वो ने उनके प्रताजे सी यह कह दिया था और विस बात को कि वह नत्यालिया के लिए रिश्टे के लिए हमाए हैं है वो प्रपोजल के साथ हुए हमाँ आते हैं सब्सक्राइब के लिए साथ ही आपके लिए अपके लिए हो जाया है साथ ही आप के लिए अब्यक्टिव या शॉर्ट प्रसेंस कवर हो जाया है so thank you very much for being with me so much and thank you for your present listening see you soon in my next video bye bye take care and don't forget to yes subscribe में चारान हा